हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल विकेजटिक लर्निंग में आज की इस वीडियो में हम आपको जेकी एससबी के उस नोटीस के बारें बताएंगे जो एडवर्टाइजमें नोटिकेशन नमबर 4, 5, 6 & 7 of 220 and 1 & 2 of 221 के लिए निकाला गया है चली फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको उन सभी एडवर्टाइजमें नोटिकेशन की तरफ लेके चलते हैं टोटल जो पोस्ट है मार पास 1700 पोस्ट जो है इस अडवर्टाइजमें नोटिकेशन में मैंचन की गई है चली हम दूसरे अडवर्टाइजमें नोटिकेशन में तब जाते हैं चली हम चलते हैं और next जो है advertisement number 6 को open कर दिया गया है और आप यहाँ देखेंगे यह date mention की गई है और यहाँ पे हमार पास इस post के लिए हमार पास total जो number of post है 232 post जो है यहाँ पे इस advertisement में mention की गई है चली हम नेक्स चलते हैं 7th advertisement notification नूमर पे चली hot friends यहाँ पे जो आपके पास advertisement number 7 है यहाँ पे जो है इसमें date mention कीगई है और यहाँ पे number of post जो है मार पास 458 post जो है इस advertisement में mention की गई है जो है कि यहाँ फ्रेंट's हम नेक्स चलते हैं और आपकोנशन नबर 1 और 2 2021 का कदिकाते हैं इस वीडियो के description box में डाल दिया है आप उन्हें इसली से डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए friends आपको हम उस notice की तरफ लेके चलते हैं आप इस notice में देखेंगे कि subject में mention किया गया है computer-based return test, CBT for various posts of various departments, advertised wide advertisement notification number 4567 of 2020 and 1 and 2 of 2021 आप देखेंगे यहां पर सबसे पहले first point में यहां पर लिखा गया है जिके SSB ने advertisement notification number 4567 of 2020 and 1 and 2 of 2021 के लिए exam की date mention कर दीगे गया है उनका exam 25th September से 1st October तक चलेगा और second point में mention किया गया है यहां पर notification के मताबिक एन lecture A में जो post mention की गई थी उनके final exam की date mention कर दीगे है और उनका exam जो है 25th September से होने वाला है और उन exam के लिए वो अपने admit card को JKSSB की official website से 15th September से अपने application number और data birth को डाल के download कर सकते हैं और third point में आप देखेंगे यहां लिखा गया है इन exam में negative marking रखी गया है और हर एक wrong answer के लिए 0.5 marks रखा गया है और इन post के लिए syllabus जो है JKSSB की official website पर available है आप अपना fourth point में यहां देखेंगे लिखा गया है अगर कोई भी candidate अपना admit card find नहीं कर पा रहा तो JKSSB को 20 September से पहले अपना claim कर सकता है और 20 September के बाद किसी भी claim या representation को accept नहीं किया जाएगा तो चली friends हम नीचे scroll down करते हैं scroll down करने पर आपके सामने यहां पर एक जो पोस्ट है वो आपके सामने यहां शो हो रही है और यहां पर 25 September से यह examination होने वाले है इनके नेक्स्ट मर पर यहां advertisement notification, item number, department, name of the post यहां mention की गई है total number आप पोस्ट यहां पर शो हो रही है और next नमर पास CBT examination date आपके सामने यहां पर है आप यहां देख सकते हैं सबसे पहले जो exam है वो 25 September से होने वाला है लास्ट जो यहां लिखा गया है 27 September से लेके 1 October तक in department का exam होने वाला है और आप देख सकते हैं total number जो है हमार पास जिनका exam होने वाला है वो 533 जो post के लिए exam यहां पर conduct किया जाएगा तो friends आज की वीडियो में आपने जाना कि विरिस post के लिए CBT exam और उनके admit card की date mention कर दी गई है तो friends आज के लिए इतना ही हम अपनी next वीडियो मिलते हैं इस तरह के informative वीडियो पाने के लिए प्लीज चैनल तो जूरूर सबताय करें